Hello and welcome back friends, आप देख रहे हैं Study Moment YouTube channel. आज इस वीडियो में बात करेंगे 23 अप्रैल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनते हैं उसके बारे में, साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रह सकता है। सो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक टेस्ट के तौर पे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इस टेस्ट वाले क्वेश्चन का डिस्कस कल वाले वीडियो में कर लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ में नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली करंट अफेयर्स का वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम मिलता रहे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हैं Study Moment और वहां से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले। वहां पे हर रोज़ सुबह में आपको करंट अफेयर्स का पीडीएफ और जितने भी एक्स्ट्रा वीडियो आता है, एक्स्ट्रा पीडीएफ होता है, वहाँ पे टाइम टू टाइम डाला जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं, यानी कल वाले वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था जिसका आंसर कई स्टूडेंट ने सही बताए थे। हाल ही में किसने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को स्कूल की फीस नहीं बढ़ाने का आदेश दिया है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा सीबीएसई बोर्ड ने। सीबीएसई बोर्ड जो है वो स्कूल की फीस नहीं बढ़ाने का आदेश दिया है और साथ-साथ शिक्षकों को वेतन भी देने का आदेश दिया है। अब बात कर लेते हैं कि निजी स्कूल यानी जितने भी प्राइवेट स्कूल है उन्होंने सालाना फीस बढ़ाने का फैसला लिया है। ये क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर हो गया। अब आज का करंट अफेयर्स देख लेते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, इनमें से किस प्रसिद्ध कार्टून एनिमेशन के निर्देशक जीन डिच का हाल ही में निधन हो गया? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा Tom and Jerry. Tom and Jerry cartoon animation के निर्देशक जीन डिच का हाल ही में निधन हो गया। बात करते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में, तो कार्टून एनिमेशन के निर्देशक जीन डिच को ऑस्कर से सम्मानित किया गया था। इन्होंने विश्व ऑस्कर से सम्मानित किया गया था, ठीक है, ये एक्स्ट्रा फैक्ट है, आप ध्यान में रख लीजिएगा। ऑस्कर से सम्मानित किया गया था, ठीक है। उन्होंने विश्व को एनिमेशन की ताकत से रूबरू कराया था। वे पंचानवे वर्ष के थे, वे पंचानवे वर्ष के थे तो उनका निधन हो गया। 16 अप्रैल को अपने अपार्टमेंट में मृत पाए गए थे, ठीक है ना। 16 अप्रैल को, 16 अप्रैल को अपने अपार्टमेंट में मृत पाए गए थे। पहले उत्तरी अमेरिका में सेना से जुड़े हुए थे, ठीक है ना। जीन डिच जो है पहले उत्तरी अमेरिका में सेना से जुड़े हुए थे। वहाँ पायलट को ट्रेनिंग देते थे और सेना के लिए ड्राफ्टमैन का काम करते थे। ये आप एक्स्ट्रा फैक्ट ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय बैडमिंटन संघ और किसने मिलकर अपना ऑनलाइन कोच विकास कार्यक्रम शुरू किया? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा भारतीय खेल प्राधिकरण। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, भारतीय खेल प्राधिकरण। यह कार्यक्रम तीन तक हफ्ते में पाँच दिन चलेगा और पूरे कोर्स को उनचालीस विषयों में बांटा गया है। पूरे कोर्स को कितने विषयों में बांटा गया है? तो उनचालीस विषयों में बांटा गया है और यह तीन तक चलेगा और हफ्ता में पाँच दिन तक, पाँच दिन क्लास चलेगा, ठीक है ना इसका। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, निम्न में से किस राज्य की भाजपा सरकार में पाँच मंत्री कमल पटेल, मीना सिंह, नरोत्तम मिश्रा, तुलसी सिलावट और गोविंद राजपूत ने मंत्री शपथ ली है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य की भाजपा सरकार में पाँच मंत्री शपथ लिए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जिन्होंने ज्योतिरादित्य जिन्हें ज्योतिरादित्य सिंधिया गुट ने शपथ दिलाई है। ठीक है ना, ज्योतिरादित्य सिंधिया गुट ने शपथ दिलाई है ये पांचों मंत्री को। चलिए अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, हाल ही में कौन सा देश कोरोना वायरस संक्रमण से अधिक लोगों की जान गंवाने का चौथा देश बन गया है? देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हो जाएगा बीस हज़ार से अधिक, यहाँ पे बीस हज़ार टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है ना। हाल ही में कौन सा देश कोरोना वायरस संक्रमण से बीस हज़ार से अधिक लोगों की जान गंवाने का चौथा देश बन गया? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रांस। फ्रांस ने चौथा देश बन गया है जो कि बीस हज़ार से अधिक लोगों को जान गंवा चुके हैं कोरोना वायरस से संक्रमण के कारण। ठीक है, फर्स्ट में आता है अमेरिका, इससे पहले America, America, Italy, America, Italy, Spain, ये तीन देश जो है वो बीस हज़ार से अधिक कोरोना वायरस से संक्रमण के कारण जान गंवा चुके हैं। अब चौथे देश फ्रांस बन गया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। बात कर लेते हैं कि आईसीएमआर रिसर्च के मुताबिक दूसरे नंबर पर भारत जो है कोरोना को काबू में कर लिया है, यानी कोरोना से छुटकारा पाने में, कोरोना को काबू में करने के लिए ये दूसरा देश अपना भारत देश बन गया है। ठीक है ना, आईसीएम, आईसीएमआर रिसर्च के मुताबिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। जापान, अमेरिका सबको पीछे छोड़कर और भारत दूसरा नंबर का बन गया है जो कि कोरोना को काबू में ले लिया है दूसरे नंबर पे। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, हाल ही में किस देश की सरकार ने सभी विदेशियों के प्रवेश पर रोक लगा दी है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका जो है वो सभी देश, सभी विदेशियों के प्रवेश पर रोक लगा दी है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप है, ठीक है ना, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा, डोनाल्ड ट्रंप है। अगले आदेश तक किसी भी बाहरी व्यक्ति को बसने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, 22 अप्रैल को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व पृथ्वी दिवस, ये सभी को पता है। अब बात करें तो कि इसका उद्देश्य क्या है, विश्व पृथ्वी दिवस का उद्देश्य क्या है? तो पर्यावरण संरक्षण का समर्थन करना, पर्यावरण संरक्षण का समर्थन करना। और इस वर्ष जो मनाया गया है वो पचासवां वर्षगांठ पृथ्वी, विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया है, पचासवां, ठीक है ना, पचासवां। अब एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि विश्व पृथ्वी दिवस की स्थापना 1970 में, विश्व पृथ्वी दिवस की स्थापना 1970 में किया गया था। किसके द्वारा? तो अमेरिकी सीनेटर जेराल्ड नेल्सन के द्वारा पर्यावरण शिक्षा के रूप में किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके विशेषता के बारे में बात कर लेते हैं कि इस बार कोविड नाइन्टीन के दौरान वैश्विक डिजिटल मोबाइलाइजेशन पर जोर दिया जा रहा है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, उत्तराखंड के देह उत्तराखंड के देहरादून, हरिद्वार और नैनीताल में कोरोना वायरस के पचासी प्रतिशत मामले आने पर इन जगहों को कौन सा जोन घोषित कर दिया गया है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा रेड जोन घोषित कर दिया गया है, ठीक है। बात कर लेते हैं कि उत्तराखंड उत्तराखंड में टोटल बयालीस लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, ठीक है ना। कितने? बयालीस लोगों को, जिसमें से देहरादून में बीस, देहरादून में बीस लोगों को, नैनीताल में नैनीताल में नौ लोगों को, हरिद्वार में हरिद्वार में सात लोगों को और उधम सिंह नगर में चार लोगों को, उधम सिंह नगर में चार लोगों को और पौड़ी गढ़वाल और अल्मोड़ा से एक एक लोगों को, पौड़ी गढ़वाल और अल्मोड़ा से एक एक लोगों को, यानी टोटल जो है बयालीस पॉजिटिव पाया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ रेड जोन घोषित कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, निम्न में से किस बैंक को chief executive officer, chief executive officer कहने का मतलब है कि सीईओ, ठीक है ना, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी सीईओ कर मैनेजिंग डायरेक्टर आदित्य पुरी के उत्तराधिकारी के लिए तीन उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, HDFC bank. HDFC bank के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कर मैनेजिंग डायरेक्टर आदित्य पुरी के उत्तराधिकारी के लिए तीन उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। शॉर्टलिस्ट किए गए नामों को रेगुलर रेगुलेटर आरबीआई को भेजा जाएगा, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं कि एचडीएफसी बैंक का मुख्यालय कहाँ पे, तो महाराष्ट्र मुंबई में है, ठीक है। और इसके चेयरमैन के बारे में बात कर लेते हैं तो दीपक पारेख, दीपक पारेख, ठीक है ना, दीपक पारेख, दीपक पारेख है एचडीएफसी का चेयरमैन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, किस राज्य ने ई संजीवनी ओपीडी की शुरुआत की है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश जो है वो ई संजीवनी ओपीडी की शुरुआत की है। अब बात कर लेते हैं कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ पे है, तो शिमला या धर्मशाला कर सकते हैं, ठीक है ना, शिमला या फिर कहीं-कहीं आपको देखने को मिलेगा धर्मशाला, ठीक है ना, धर्मशाला। बात कर लेते हैं कि यहाँ के सीएम कौन है, तो यहाँ का सीएम है जयराम ठाकुर, जयराम ठाकुर, ठीक है। जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट मैं बता रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप ध्यान में रख ले, रखते चलिएगा, ठीक है ना। यहाँ की गवर्नर की बात करें तो गवर्नर है भंडारू दत्तात्रेय, बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है ना, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, किस आईआईटी ने हाई स्पीड मैग्नेटिक रैम विकसित की है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, IIT Mandi ने। अब बात कर लेते हैं कि आईआईटी मंडी कहाँ पे स्थित है, इसका लोकेशन क्या है। तो इसका लोकेशन है हिमाचल प्रदेश, ठीक है ना, इसका लोकेशन है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। यहाँ के तो सीएम के बारे में बात कर ही चुके हैं, राजधानी के बात बारे में बात कर ही चुके हैं, गवर्नर के बारे में बात कर ही चुके हैं, ठीक है ना। तो ये आप ध्यान में रख लीजिएगा, आईआईटी मंडी हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। ये मंडी जो है ये आपका डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है ना, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं कि स्थापना, आईआईटी का स्थापना कब किया गया था। तो आईआईटी का स्थापना, आईआईटी का स्थापना जो किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। सबसे पहले कहाँ पे किया गया था? तो खड़गपुर में, जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित खड़गपुर आईआईटी का सबसे पहले वहाँ पे स्थापना किया गया था। अब इसके संस्थापक कौन है, स्थापना किन्होंने किसने किया था आईआईटी को स्थापना किसने किया था? तो जे यानी Jawaharlal, J L Nehru, J L Nehru, Jawaharlal Nehru ने। अब बात कर लेते हैं कुल अपने देश में यानी भारत में कुल कितने आईआईटी संस्थान हैं, तो तेईस आईआईटी संस्थान है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा, ट्वेंटी थ्री संस्थान है, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं, यानी टुडे योर क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का आपका क्वेश्चन क्या है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर बताना है। भारत के किस राज्य में कोरोना की वजह से लॉकडाउन को सात मई तक बढ़ा दिया गया है? ऑप्शन ए में है गुजरात, ऑप्शन बी में है कर्नाटक, ऑप्शन सी में है तेलंगाना और ऑप्शन डी में है बिहार। इसमें से क्या आंसर सही होगा आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इसका डिस्कस कल वाले वीडियो में कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि और लोगों को भी फायदा मिल जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.